नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका एस्ट्रो फ्रेंड Santosh Santoshi. शुरुआत कर चुके हैं नए दिन की। आज पांचवी शक्ति की का दिन है। पंचवीं शक्ति माता के स्वरूप में ही जिनके नाम को पूजा जाता है, माँ स्कंद माता, इनके नाम के साथ ही माँ शब्द जुड़ा है। ऐसी देवी को बारंबार नमन है। भगवान स्कंद कुमार की माता के स्वरूप में इनका अस्तित्व रहा है, इनको गुणित करता है यही भाव। तो आज समस्त देवियों को, समस्त माताओं को, समस्त नारी शक्ति को विशेषतः पूजने का दिन है। उन सब के श्री चरणों में मेरा बारंबार नमन है, बारंबार प्रणाम है। आप सब देवियां सदैव स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें। आपके अस्तित्व और स्त्रीत्व की रक्षा हम पुरुषों के माध्यम से सदैव होता रहे, ऐसी हम माँ से प्रार्थना करते हैं। आज का यह ज्योतिष दिशा आप सबके चरणों में सादर समर्पित है। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की और सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। चैत्र माह शुक्ल पक्ष पंचमी तिथि है आज। श्री पंचमी भी कहते हैं, श्री लक्ष्मी पंचमी भी आज की तिथि को कहते हैं। चंद्रमा आज पूरे दिन वृषभ राशि में है और नक्षत्र रहेगा कृतिका दोपहर दो बजे तक। इसके बाद रोहिणी, रोहिणी चंद्रमा का नक्षत्र है और कृतिका सूर्य का नक्षत्र है, ये वृषभ राशि में पड़ता है। योग रहेगा आज का प्रीति, तदनुसार दिनांक 26 मार्च दिन रविवार। 26 मार्च को राहु काल का समय रहेगा शाम साढ़े चार से छः। यह अशुभ समय होता है जिसमें नए और शुभ काम बिल्कुल नहीं किए जाते, लेकिन गुलिक काल का समय नोट कर लीजिएगा। गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर तीन बजे से चार बजकर तीस मिनट तक। गुलिक काल में नए और शुभ काम जरूर किए जा सकते हैं, प्रत्येक कार्य आपके बनते चले जाते हैं। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज की पूरी भविष्यवाणी। आज का मन्नत मुहूर्त का समय भी हम आपको बताएंगे, बस आगे थोड़ी देर में आपको देखना है। आज का मन्नत मुहूर्त, प्रत्येक राशि वाले आज क्या ग्रहण करें, माँ को भोग प्रसाद अर्पित करने के बाद इसकी जानकारी भी हम देने वाले हैं। बने रहे हमारे साथ। आइए शुरुआत करते हैं आज का भविष्यवाणी।
मेष राशि, कोई बड़ा काम आपका संपन्न होने जा रहा है, रुके कार्यों में गति आएगी, कार्य आपके बनते चले जाएंगे। व्यापार बहुत अच्छा है, शिक्षा बहुत पूर्णता की तरफ आगे बढ़ रही है। व्यापार में आई बाधाएं दूर होंगी, बिजनेस को आप आगे लेकर जा सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छे फल की अनुभूति कराएगा, प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ा कर सकते हैं। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए चिंताओं और तनाव का पर्याय बन सकता है। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा, पति पत्नी के बीच आज तालमेल अच्छा रहेगा, किसी तरह की समस्या नहीं है। लव लाइफ की स्थिति को आज संवारने का प्रयास करें, यहाँ पर मामला हाथ से कुछ बाहर जा सकता है। 26 मार्च रविवार, मेष वाले क्या उपाय करें आज? माँ स्कंद माता को क्या अर्पित करें? तो आज माँ के चरणों में रबड़ी और तुलसी की पत्ती डाल करके भोग प्रसाद लगाएं और उसी को फिर ग्रहण करना है, ये आपके लिए शुभ रहेगा। शुभ रंग आज हरा, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। वृषभ राशि, शिक्षा की स्थिति आज कुछ बेहतर है, पढ़ाई में किसी तरह की समस्या नहीं है, पढ़ाई अच्छी तरह से आप आगे बढ़ा रहे हैं। व्यापार में आज का मामला थोड़ा सा डामाडोल है, बिजनेस में रिस्क नहीं लेना है, रिस्क लेंगे तो आज कुछ न कुछ समस्या गंभीर रूप ले लेगा। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को संवारने में आज आपका मन प्रसन्न रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ा करने के चाहत को आप पूरा कर रहे हैं। सरकारी क्षेत्र की स्थिति आज कुछ अच्छे लोकेशन पर जा रही है, कुछ बड़े लोकेशन पर जा रही है। दाम्पत्य जीवन कुछ बहुत अच्छी है, पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत बेहतर रहेगा, कहीं कोई रुकावट नहीं है। लव लाइफ में मामला हाथ से बाहर जा रहा है, यहाँ पर चीज़ों को संवारने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में वृषभ राशि वालों को आज डाइजेशन और किडनी की समस्या दर्शाता है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? ओम हंग हनुमते नमः, इस मंत्र का जाप करते हुए माँ स्कंद माता को आज किसी फल का जूस अर्पित करके करते हुए भोग प्रसाद लगाएं। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत पचास। मिथुन राशि, मस्तिष्क आपका शांत होकर के कदम बढ़ा रहा है, पढ़ाई बहुत अच्छी है, किसी तरह की दिक्कत आज नहीं है। शिक्षा में सुधार की गुंजाइश है। व्यापार कुछ बड़ा करने की चाहत को पूरा कर रहा है। बिजनेस बहुत अनुकूल है, हर कदम पर आपको लाभ मिलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छे फल की अनुभूति कराएगा। सरकारी क्षेत्र को सुधारने का प्रयास करें।
गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा परिणाम दिखा रहा है। दाम्पत्य जीवन में स्थितियां थोड़ी सी प्रतिकूल हैं, लेकिन दोपहर के बाद थोड़ा आप संभाल सकते हैं। मिथुन राशि वालों को आज लव लाइफ को लेकर के थोड़ा सजग रह करके आगे कदम बढ़ाना होगा। लव लाइफ में सब प्रकार की शुभता बनी हुई है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन किडनी और बैक की प्रॉब्लम दर्शाता है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? आज मिथुन राशि वालों को मां स्कंद माता को अपने हाथों से गुड़ और काले तिल का प्रसाद अर्पित करना है। शुभ रंग आज आपके लिए पीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। कर्क राशि, दिनांक 26 मार्च, दिन रविवार। मां स्कंद माता का दिन है और अभी हाँ थोड़ी देर में हम आपको बताएंगे आज का मन्नत मुहूर्त। रात में वो कौन सा समय है जब आप कुछ स्पेशल मांग सकते हैं, थोड़ी देर में बस बताने वाले हैं। मन्नत मुहूर्त का इंतजार करिएगा। बात कर लेते हैं कर्क राशि की। शिक्षा में आज बैलेंस रहेंगे आप, पढ़ाई किसी तरह की दिक्कत में नहीं है। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में स्थिति आपके अनुसार है, अवसर बड़े हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बड़े परिणाम दिखाएगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ अच्छा करते हुए कदम बढ़ाएंगे आप, जो आपके लिए बड़ा अनुकूल परिणाम दिखा रहा है। सरकारी क्षेत्र को सुधारने का प्रयास करें, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए दिव्य अनुभूतियां देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, सपोर्ट खूब मिलेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करके आगे बढ़ेंगे। लव लाइफ में कुछ इधर उधर की बातों में उलझ सकते हैं आप। आज विवाह की चर्चा टाल दें तो बेहतर है। आज का दिन कर्क राशि वालों के लिए विवाह की चर्चा को टालने में ही भलाई है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो घुटना, डाइजेशन की दिक्कत और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज कर्क राशि वालों को? दाहिने हाथ के अंगूठे पर सिंदूर लगा करके माँ के चरणों को स्पर्श कर लें और रबड़ी का प्रसाद अर्पित करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत साठ। सिंह राशि, किसी विषय पर आज दो राहे पर रहेंगे, पढ़ाई आज प्रभावित होगी। शिक्षा में मामला हाथ से बाहर जा रहा है। व्यापार बहुत अनुकूल है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं। इस बिजनेस की स्थिति को आप और अच्छा संवार सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अनुकूलता आगे आगे लेकर आ रहा है। सरकारी क्षेत्र को सुधारने में आप आगे बढ़ सकते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर किसी तरह की दिक्कत नहीं देगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, परिस्थितियों के साथ आगे बढ़ेंगे। लव लाइफ में मामला हाथ से बाहर जा रहा है, जिस पर आपको अंकुश लगाने की आवश्यकता है।
स्वास्थ्य के मामले में पेट, बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि अगर आपकी राशि सिंह है? आज सिंह राशि वाले मां स्कंद माता को रामदाने का प्रसाद और हरी इलायची अर्पित कर दें भोग प्रसाद के रूप में। शुभ रंग आपके लिए आज हरा, भाग्य प्रतिशत उनचास, फोर्टी नाइन। कन्या राशि, परिस्थितियां आपके अनुकूल हैं, किसी तरह की दिक्कत नहीं है, शिक्षा बहुत अच्छी है, व्यापार में दिव्यता है, बिजनेस आगे बढ़ रहा है और व्यापार में कुछ अच्छा करने की चाहत भी पूरी कर रहे हैं आप। प्राइवेट सेक्टर को आज संवार करके आप आगे बढ़ेंगे। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़े फल, बड़े लाभ के अवसर बनेंगे। सरकारी क्षेत्र में सुधार लाने का प्रयास करें। आज प्रमोशन के लिए पैरवी नहीं करना है, अन्यथा समस्याएं आ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा आज, ससुराल से रिश्ता मधुर होगा। कन्या राशि वाली महिलाएं आज कुछ बेहतर सुखद एहसास करेंगी। लव लाइफ की स्थिति को आज आप डामाडोल पाएंगे। एक दूसरे के बात और विचार कम मैच कर रहे हैं, जिसके कारण कुछ गंभीर स्थिति आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन आंखों की समस्या, डाइजेशन की दिक्कत और किडनी की समस्या दिखाता है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? ओम हंग हनुमतये नमः, इसका जाप करते हुए मां स्कंद माता को आज कच्चा दूध और हरी इलायची अर्पित अर्पित कर दें। शुभ रंग आपके लिए आज ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत बावन। तुला राशि, मस्तिष्क आज थोड़ा सा उलझ सकता है। दिनांक 26 मार्च पढ़ाई नहीं हो पा रही है, शिक्षा में प्रभाव पड़ रहा है। व्यापार बहुत अच्छा है, बिजनेस में कहीं कोई समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज नुकसान दिखा रहा है। प्राइवेट सेक्टर को आज कुछ संभाल कर कदम बढ़ाएं। सरकारी क्षेत्र की स्थिति सुधर रही है, गवर्नमेंट सेक्टर में अवसर अच्छे मिल रहे हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, पत्नी का साथ बना रहेगा। लव लाइफ में कुछ उठापटक की स्थिति आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट, किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। तुला राशि वाले आज मां स्कंद माता को गुड़ और सोंठ का प्रसाद अर्पित करें। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृश्चिक राशि, मस्तिष्क बहुत कुशाग्र होता हुआ आज शिक्षा में लगेगा, पढ़ाई बहुत अच्छी होगी।
शिक्षा की स्थिति में आज कुछ सुधार अपने आप आएगा, लेकिन व्यापार में आज कुछ मामला हाथ से बाहर दिखाई देता है। बिजनेस को संवारने का प्रयास करें आप। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को आज कुछ बेहतर लेवल पर ले जा रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छे स्थान पर पहुंच जाएगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति थोड़ी थोड़ी सी बिगड़ सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर में थोड़ा अवसर और लीजिए आप। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ थोड़ा टफ है, लव लाइफ की स्थिति को संभाल लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज डाइजेशन, घुटना और किडनी की समस्या दिखाता है। प्रयोग क्या करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से मास्कंद माता को आज गंगा जल और हरी इलायची का प्रसाद अर्पित करें। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत उनसठ, फिफ्टी नाइन। धनुराशि, मस्तिष्क थोड़ा इधर उधर हिला रहेगा, पढ़ाई कम हो पाएगी, आज किसी पुरानी समस्या में उलझ सकते हैं। व्यापार अच्छा चल रहा है, अवसर अच्छे मिल रहे हैं। बिजनेस को जितना संवारने में आप लग सकते हैं उतना लगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नए परिणाम दिखा रहा है। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज हर कदम पर मेहरबान है। सरकारी क्षेत्र बहुत अनुकूल है, पति पत्नी के साथ भी रिश्ता मधुर रहेगा। आज अनुकूलता है दाम्पत्य जीवन में। लव लाइफ में आज विवाह की चर्चा टालने में भलाई है, परिस्थितियां थोड़ी प्रतिकूल हो रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, सांस की दिक्कत और घुटने की तकलीफ हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज उल्टी हथेली पर गंगा जल, गुलाब जल और हरी इलायची लेकर माँ के चरणों में अर्पित करते हुए प्रसाद भोग लगाएं। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। मकर राशि, मन थोड़ा बेचैन है आज, पढ़ाई में कम लग रहा है, शिक्षा को लेकर के विचलित स्थिति रहेगी। व्यापार अनुकूल है आज, बिजनेस में रिस्क लिया जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ अलग तरह से परिचय दे रहा है। मस्तिष्क बहुत कुशाग्रता के साथ चल रहा है। आज नई नई योजनाएं बनेंगी, नए कार्य में आप लगेंगे और उसका आपको लाभ भी मिलेगा।
प्राइवेट सेक्टर आप कुछ बेहतर करके अच्छा धन प्राप्त करेंगे। सरकारी क्षेत्र की स्थिति सुधार की तरफ है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दिखाएगा, किसी तरह की मुश्किल नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, प्रसन्न रहेगा मन। पति पत्नी के बीच स्थितियां सुधर रही हैं। लव लाइफ में मुश्किलें आ रही हैं, यहाँ पर स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? आज थोड़ा सा गुलाब जल अपने कंठ पर लगाकर हरी इलायची का प्रसाद माँ के चरणों में रख दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत बासठ। मकर राशि, मन प्रसन्न है आज, किसी तरह की दिक्कत नहीं है, पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं। दिनांक 26 मार्च मकर राशि, शिक्षा में पूर्णता है। व्यापार की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल होगी, बिजनेस में मेहनत ज़्यादा करना होगा। व्यापारिक नुकसान से आज बाहर निकलने के लिए ज़्यादा मेहनत करना है। पार्टनरशिप में आज थोड़ा सा संभल जाइएगा। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज मेहरबान है, स्थितियां बहुत अच्छी हैं। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ा करके आप आगे बढ़ रहे हैं। सरकारी क्षेत्र को सुधारने में आज लग जाइएगा, गवर्नमेंट सेक्टर को बेहतर करने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी और बच्चों के साथ तालमेल अच्छा रहेगा, लेकिन लव लाइफ थोड़ा सा टफ है, यहाँ स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत रहेगी। आज मकर राशि वालों को माँ स्कंद माता को आज मौसमी फल का जूस अर्पित करते हुए प्रणाम करना है, भोग लगाना है। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत पचास। कुंभ राशि, क्रोध पर काबू रखें, पढ़ाई में ध्यान दें, मन कम लग रहा है, व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में जो आपने किया है उसका आज रिजल्ट मिलेगा, बिजनेस बहुत अच्छा जाएगा। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को आप सुधार रहे हैं और वही आपके लिए अनुकूलता है। सरकारी क्षेत्र में कुछ तनाव बढ़ रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को संवारने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन क्या पूछना है, पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत अच्छा रहेगा, स्थितियां आपके अनुकूल हैं। आज कुंभ राशि वाली स्त्रियां कुछ बेहतर महसूस करेंगी, आज रिश्ते में तलखी खत्म होगी। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए और लव लाइफ, लव लाइफ तो आज संबंध विच्छेद की तरफ इशारा करता है, लेकिन हेल्थ बहुत अच्छा रहेगा। आज प्रयोग के तौर पर किसी मंदिर में जाकर के माँ स्कंद माता को आज घी घी का एक दीपक प्रज्वलित करते हुए कुछ अर्पित करें। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत 50। अंतिम राशि मीन। पढ़ाई की स्थिति को आज संवारने के लिए किसी मित्र की मदद जरूर ले लीजिएगा। दोस्त साथ देंगे, पढ़ाई अच्छी होगी। व्यापार में थोड़ा सा उठापटक था, दोपहर के बाद परिस्थितियां अनुकूल दिखाई देती हैं। प्राइवेट सेक्टर में कुछ उठापटक हो सकता है, प्राइवेट सेक्टर बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। सरकारी क्षेत्र को आज आपको सुधार सकते हैं। दाम्पत्य जीवन आपके लिए टफ है, जिस पर आपको फोकस करना होगा। लव लाइफ बहुत बेहतर है, हर कदम पर आपको शुभता मिलेगी। स्वास्थ्य के मामले में घुटना, कमर दर्द की शिकायत हो सकती है। आज माँ स्कंद माता को आप एक साबुत हरी इलायची भोग प्रसाद में अर्पित कर दीजिएगा और वही अपने खुद स्वतः आप कवच आदि का पाठ करके ग्रहण कर लीजिएगा। दिन बहुत अच्छा बीतेगा, मन बहुत प्रसन्न रहेगा। यकीन मानिए, करके देखिएगा, प्रसन्नता आपके साथ कनेक्टेड रहेगी, पूरा दिन आपका हंसते हंसते बीतेगा। अच्छा, ये तो शुभ रंग बता देते हैं आपके लिए आज डार्क लाल है और भाग्य साथ देगा छप्पन प्रतिशत, फिफ्टी सिक्स। तो बस थोड़ी ही सेकंडों में हम आपको बताने वाले हैं आज का मन्नत मुहूर्त, लेकिन पहले जान लेते हैं आज की सक्सेस की। उल्टे हाथ के नाखून पर सरसों का तेल रगड़ते हुए ओम घृणि सूर्याय नमः तीन बार बोल दीजिएगा। ओम घृणि सूर्याय नमः, ओम घृणि सूर्याय नमः, ओम घृणि सूर्याय नमः। काम पूरा। हाथ धुल लीजिएगा, व्रत व्रत होंगे तो सरसों का तेल कहीं जीभ पे न छू जाए। ये बस आज की सक्सेस की है चर्चा। अब आज के भाग्याक्षर की। दिनांक 26 मार्च दिन रविवार, आज का भाग्याक्षर मेष थ अक्षर, वृषभ भ, मिथुन ध अक्षर, कर्क क, सिंह भ अक्षर, कन्या च, तुला र अक्षर, वृश्चिक व, धनु ख अक्षर, मकर ज, कुंभ थ अक्षर, मीन ग। नोट कर लें अपने अपने चंद्र राशि के अनुसार। और आइए अब जानते हैं आज का मन्नत मुहूर्त। तो भैया आज का मन्नत मुहूर्त है वह समय जब आपको एक खास तरीके से एक खास मन्नत मांगना है मां स्कंद माता से।
वो समय मैं बताऊं, लेकिन पहले हम आपको मन्नत बता दें। एक बहुत बड़ी समस्या आज के माता-पिता के समक्ष आ गई है, जब उनके बच्चे पथ भ्रष्ट हो जाते हैं, सही मार्ग से विमुख हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में माँ स्कंद माता आपको ये वरदान देने में सक्षम है कि आपके बच्चों को सद्बुद्धि मिले, वो सदा मार्ग पर चलें, सदमार्ग पर सदाचारी बने, अच्छे रास्ते पर चलें। मांगना कैसे है मैं वो बता दूं, इसके बाद समय हम आपको बताएंगे मांगना कैसे है। एक पीपल का पत्ता ले लें। विदेश वाले जो दर्शक हमारे हैं जहां पीपल का पौधा नहीं होता, वो सादा कागज़ ले सकते हैं जिसमें लाइंस ना खींची हो। तो अगर पीपल का पत्ता है तो पीपल का पत्ता लीजिए, नहीं तो सादा कागज़ लीजिए और उस पर लाल रंग के इंक वाली कलम, स्केच पेन वगैरह से भी लिख सकते हैं। बस इतना लिखना है, अपने बच्चों का नाम, एक बच्चा, दो बच्चा, तीन बच्चा, जितने बच्चे सबके नाम लिख दें। और हे माँ स्कंद माता, हमारे बालकों को, हमारे बच्चों को सद्बुद्धि प्रदान करें। प्रणाम कर लीजिए। इस मन्नत के पत्ते को या कागज़ को घी का दीपक जलाएं, दिखाएं और इसे एक कागज़ में फोल्ड करके गद्दे के नीचे रखकर शयन कर लें। प्रातः स्नान के बाद यूं ही कागज़ सहित शिवलिंग पर अर्पित करना है। शिवलिंग बहुत दूर हो तो किसी पीपल के ही पौधे के नीचे, पीपल का पौधा नहीं है तो किसी भी पौधे के नीचे इसे रख दीजिएगा। बोलो स्कंद माता की जय। और अब वो मुहूर्त नोट कर लीजिए, स्क्रीन पर आप देखिएगा। ये जो आपको क्रिया करनी है रात ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट से लेकर ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट तक, 11:38 के बीच में ये क्रिया कर लीजिएगा। आइए अब जानते हैं दिनांक 26 मार्च का आयुष्मान भव है। 26 मार्च को जो जन्म पाए हैं, शुभकामनाएं। किसी ज़रूरतमंद को आज खाना खिलाकर एक पीपल का पौधा अपने हाथों से लगा दीजिएगा। और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, दो बच्चों को शिक्षा में मदद करते हुए दो कन्याओं के विवाह में मदद करें और तीन लोगों को भोजन करा दें पति पत्नी मिलकर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आज और अभी आप हमसे रांची में मिल सकते हैं और फिर 27, 28, 29 पटना में और 30, 31 लखनऊ में। जल्दी से समय ले लीजिएगा। और आज पांचवा दिन है, कल छठे दिन का सर्वबाधा शांति अनुष्ठान चल रहा है। कल वाले में जिसको भाग लेना है वो आज तिरसठ सौ रुपये कार्यालय के दिए गए नंबर पर फ़ोन करके जमा कराएं और कल का लाभ लें। धन्यवाद, नमस्कार।
अभी सब्सक्राइब करें साधना एस्ट्रो, आपके सुख दुख का साथी।